हलो जी आप सभी को मेरी राम राम कैसे हो आप आई होफ आप पढ़िया होगे मैं भी पढ़िया हूँ आज थोड़े बादल से लगे है गर्मी भी आजकल बहुत तेज होने लगी है बहुत गर्मिया स्टार्ट हो गई है गर्मी का मौसम भी शुरू ही हो सुका है और मैं दिखाती हूँ आज आपको यहां आसपास का ब्यूँ यह देखिए यहां पे अंगुर लगाया गया है यह अंगुर का पेड़ है यह देखो ये अंगूर का पेड़ है इसमें पत्ते आ गए है ये देखो हर्याली आ गई है और अंगूर भी छोटे छोटे से अंगूर भी निकल गए है ये देखिए ये अंगूर का पेड़ है कितने अच्छे पत्ते आए है और अंगूर भी इस भारी भारी मात्रा में लगे हुए है ये देखे कितने सारे अंगूर आये हुए हैं इसमें, ये देखे, ये यहाँ पे लगे हुए हैं, ये देखे, इधर पूरे में ये अंगूर की बेल फैली हुई है, और फ्लावरिंग बहुत अच्छी हुई है, बहुत अच्छे फ्रूट्स आये हैं अब इसमें, ये देखे और यहां साथ में भी सबजियां उगा रखी है यह लोकी का पोधा है और यह दूसरा खीरे का है और यह तोरी का है और इधर भी तोरी है इधर यह करेला लगा रखा है देखू करेला भी इतना बड़ा हो गया है ये देखिए यहाँ गुलाब के फूल लगे है कितने अच्छे अच्छे से फूल लगे है ये देखिए गुलाब भी खिल गया है कितना सुन्दर सुन्दर फूल है ये देखिए ये भी बेल बने जारी है इसके और इसमें फूल निकल गए है और यहाँ भी ग्रेप्स लगे ह देखो कितनी फ्लावरिंग हो रही है बारिश भी नहीं हो रही है और फिर भी बहुत अच्छे से अंगुर की बेल में भर लगे हुए है ये देखिए ये हल्दी है और ये अब निकाली गई है अब ये खेतों में लगानी है कुछ इसमें सड़ भी गई है ये देखिए हल्दी लोग अपने खेतों में हल्दी लगाते हैं और अपनी शुद हल्दी त्यार करते हैं ये देखिए इधर यहाँ पे अर्वी भी है ये देखिए अर्वी ये खेत में लगानी है ये अभी अभी निकाली है इनोंने इसे पाहडी भाषा में कचाओली भी केते हैं इसको खेत में लगानी है ये अरबी ये देखो ये दूसरे वाली कचाओली ये वाली ये वाली ये कचाओली इसे कचाओली कहा जाता है देखो ये अपने खेतों में लगाएंगे इसको और अपने लिए शुद्ध सबजी उगाएंगे देखो यहाँ बहुत इमेंटी लोग होते हैं यहाँ पहाड़ों में अपनी सबजी उगाई जाती है और हल्दी भी अपनी त्यार की जाती है और अर्वी भी अपनी त्यार की जाती है कचा ओली विगेरा सब कुछ अपना त्यार करते हैं यह देखिए कितने अच्छे अंगुर आ रहे हैं बीना बारिश के भी है कितने अच्छे उग रहा है यह अंगुर का पोधा यह देखिये, यहां भी कितने अच्छे से गुलाब खिला हुआ है, यह देखिये, देखो कितना सुन्दर है, कितने अच्छे गुलाब के पोदे है, और यहां यह है खुमानी का पेड है, यह देखो इसमें खुमानी भी आई है देखो कितनी बड़ी बड़ी खुमानिया हो रही है और कितनी अच्छे से इसमें खुमानी लगी हुई है यह खुमानी का पेड़ है और इसके फल बहुती स्वादिष्ट होते है धने खुषमानी खाने वे बहुत स्वालिष्ट होती है और यह देखो कितनी अच्छ नहीं है बहुत ही अच्छ kup your और यह सामने केले का नीखे और यह देखे केला से हैं कितने अच्छे अच्छे लगे हुए है देखो देखे यहां आसपास का विव देखिया आसपास सिधर जारों तरफ हर्याली ही हर्याली हो रही है देखिये यहां का द्रिश्य है यहां पर देखिये हर्याली हर्याली हो रही है चारों तरफ हर्याली है देखिये यह सडक दिख रही है यहां से दिखाया मैंने आपको आसपास का विव और यहां पर जो जो चीजे गाई जाती है आपको इसके बारे में बताया यहां का विव इस परकार से है हर्याली ही हर्याली है जारों तरफ ही देखिये अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर जरूर करें मिलते हैं अगले लोग भे तब तक के लिए बाई बाई